Hello friends, you are welcome in million concepts of English. हम पढ़ रहे हैं विलियम शेक्सपियर के फेमस प्लेज से उनकी famous speeches, Othello, Twelfth Night और आपका एंटोनी और क्लियोपेट्रा, इनको हम पढ़ चुके हैं, लगातार इनके फेमस प्लेज पढ़ रहे हैं। आज जो लिया है वो है famous speeches from Hamlet, और इसका ये पार्ट फर्स्ट है। आप जानते हैं कि हैमलेट एक बड़ा प्ले है, इसको एक बार में समाप्त नहीं किया जा सकता। और हैमलेट की जो स्पीचेस हैं और विशेष तौर से हीरो हैमलेट की जो सोलिलोकीज हैं वो बहुत ही फिलोसफिकल हैं, उनको समझना भी मुश्किल होता है, तो इसलिए बहुत प्यार से पढ़ेंगे और समझकर पढ़ेंगे। चलिए शुरू करते हैं। आप जानते हैं प्ले शुरू होता है महल के बाहर एक प्लेटफॉर्म पर, और वहाँ पर बर्नार्डो, मर्सिलस, होरेशियो ये सब रखवाली करते होते हैं, पहरेदारी करते होते हैं। और इस स्पीच की जो पहली स्पीच है, what art thou that usurped this time of night, ये स्पीच होरेशियो की है। जब बर्नार्डो और मर्सिलस कहते हैं कि घोस्ट रात के 12 बजे आया था, तो होरेशियो विश्वास नहीं करता। जब दोबारा घोस्ट आता है, यानी कि जो किंग हैमलेट है उनका भूत आता है, तो वह होरेशियो उससे प्रश्न करता है। क्या कहता है? What art thou that usurped this time of night, तुम कौन हो जो रात के समय बिना अधिकार के इस समय प्रवेश कर लिया है तुमने। देखिए यूजरप्ट का अर्थ होता है हड़पना, तो यानी कि इस समय तुम बिना अधिकार के घुस आए हो, तुम कौन हो? Together with that fair and warlike, तुम सुंदर और सैनिक की वेशभूषा में सजे हुए हो, धारण किए हुए हो। In which the majesty of buried Denmark did sometimes march, तुम उस वेशभूषा में हो जिसमें कभी-कभी हमारे जो डेनमार्क के लेट किंग, किंग हैमलेट थे, वो इसी वेशभूषा में घूमता, घूमा करते थे, मार्च किया करते थे। By heaven I charge thee speak, मैं तुम्हें आज्ञा देता हूं भगवान की कसम तुम बोलो तुम कौन हो। तो ये बात शुरू की स्पीच है होरेशियो की। अगले पढ़ते हैं।
ये भी होरेशियो की स्पीच है और बर्नार्डो से कहते हैं a mote it is to trouble the mind's eyes. Mote का मतलब होता है अ पार्टिकल ऑफ डस्ट, यानी कि धूल का एक कण। तो यहाँ पर जो प्रेत है उसको धूल का एक कण माना है। ट्रबल द माइंड्स आई, जो अब हमारी जो कल्पना की आँखें होती हैं उनको कष्टकारक होती हैं। तो ये कहना चाह रहे हैं कि जिस प्रकार धूल आँखों के लिए कष्टकारक होती है, उसी प्रकार जो प्रेत आया है वो धूल के समान है और हमारी मन की आँखों के लिए जो है कष्टकारक है, हानिकारक है। तो ये बात होरेशियो कहता है। अगले पढ़ते हैं, ये सीन सेकंड शुरू हो जाता है और इस की सिचुएशन में बता रहा हूं आपको क्या है कि महल में मीटिंग चल रही है। King, queen, Polonius, Laertes, Hamlet और बहुत सारे लोग वहां बैठे होते हैं। राजा कहते हैं कि इस बात पर चर्चा करते हैं कि किन परिस्थितियों में किंग हैमलेट की डेथ के बाद क्वीन जर्ट्रूड से उन्होंने विवाह कर लिया, और जरूरी भी था क्योंकि राजकाज के काम जो है वो आज रुकते नहीं हैं। तो वो पोलोनियस और लेयर्टीज से भी बात करते हैं और बाद में हैमलेट से कहते हैं तुम मेरे पुत्र के समान हो, पहले तुम भतीजे थे अब पुत्र हो गए हो। तब ये हैमलेट एसाइड में कहता है a little more than kin and less than, less than kind. तो यहां जो कहना चाह रहे हैं, तो हैमलेट कहता है कि मैं जो संबंधी हैं यानी कि जो किन है उससे तो बढ़कर हूं, क्योंकि सगे संबंधी होने के नाते वो राजा के पास ही बैठता है, लेकिन लेस देन काइंड, काइंड का मतलब है यहां पर सन, लेकिन पुत्र से कम हूं। क्यों? क्योंकि जितना मुझे अब मेरे ओरिजिनल पिताजी प्यार करते थे उतना तुमसे प्यार नहीं मिल पा रहा है, इसलिए सगे संबंधी से बढ़कर हूं लेकिन पुत्र से कम हूं। और उसके बाद जब सब लोग चले जाते हैं, क्योंकि हैमलेट की जो सोलिलोकी, ये फर्स्ट सोलिलोकी है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट स्पीचेस है ये सोलिलोकी, बहुत ध्यान से सुनना। सिचुएशन समझाई दे रहे हैं आपको। मीटिंग चल रही थी, तो इस मीटिंग में किंग और क्वीन जर्ट्रूड दोनों ही कहते हैं कि हैमलेट, तुम जो उदासी भरा चोला तुमने ओढ़ा हुआ है, तुम दुख को अपनाए हुए हो, उसको छोड़ दो, क्योंकि दुख बहुत लंबे समय तक नहीं मनाया जाता। हालाँकि ये सच है कि तुम्हारे पिताजी की मृत्यु है, तुम हुई है, उस पर बहुत ज़्यादा दुखी हो। तब सब लोग चले जाते हैं, तब ये वो सोलिलोकी बोलता है, O that this too too solid flesh would melt.
काश ये जो ठोस शरीर है वो पिघल जाए, यानी कि ठोस शरीर जो मेरा है वो पिघल जाए, थॉ एंड रिजॉल्व, टूट जाए और बिखर जाए, यानी कि पिघल जाए, इन दोनों का अर्थ भी पिघल जाना है। इटसेल्फ इनटू ड्यू, और स्वयं ओस की तरह, जिस प्रकार ओस पिघलकर जमीन में घुल मिल जाती है और बिखर करके इस वातावरण में चली जाती है, उसी प्रकार मैं चाहता हूं कि मेरा ये जो ठोस शरीर है, सॉलिड फ्लैश है, वो पिघल जाए। फिर उसके मन में इच्छा आती है कि काश वो मृत्यु को प्राप्त हो जाए, क्योंकि वो बहुत गहरा दुख करता है। तो क्या कहता है, O that the everlasting had not fixed his canon against self slaughter. तो सेल्फ स्लॉटर का मतलब सुसाइड है और कैनन का मतलब यहां पर नियम है। तो काश ईश्वर ने आत्महत्या को अपने नियम और कानून में गलत ना बताया होता। तो ये बाइबल में आत्महत्या को निषेध माना गया है। तो यही कारण है कि कहता है कि हे ईश्वर, काश तुमने आत्महत्या को निषेध ना बनाया होता, धार्मिक कानून ना बनाया होता, तो सोच रहा है कि मैं मर जाता। फिर कहता है O God, O God, how weary, stale, flat and unprofitable seems to me the uses of this world. कि इस दुनिया के जो यूजेस हैं, इस दुनिया की जितनी भी बातें हैं, वो मेरे लिए यूजलेस हैं। इस संसार के समस्त कार्य बियरी हैं, उबाऊ हैं। इस संसार के समस्त कार्य कैसे हैं? बियरी हैं, बहुत उबाऊ हैं, बासी हैं। एंड फ्लैट, बिल्कुल स्वादहीन है। एंड अनप्रॉफिटेबल, और निरर्थक प्रतीत हो रहे हैं टू मी, यानी कि ये दुनिया जो है उसको काफी निरर्थक प्रतीत हो रही है, ये दुनिया में उसका मन नहीं लग रहा है। फिर अगले कहता है, इसी स्पीच की है, बहुत इंपॉर्टेंट स्पीच है ये, और ये पूछी जाती है, इसलिए मैंने इंपॉर्टेंट लगा दिया इस पे। फाई ऑन, फाई ऑन, आहा फाई, कितने शर्म की बात है, बहुत ही शर्म की बात है। It is an unweeded garden. देखिए इट इज जो शब्द आया है ये आया है डेनमार्क के लिए, कि डेनमार्क जो है वो एक अनवीडेड गार्डन है। तो ये अनवीडेड गार्डन का अर्थ समझिए। देखिए एक वो बाग होता है जिसको सजावटी तौर पर सजाया जाता है, यानी कि जिसमें करीने से, क्रम से सजा करके पेड़ पौधे लगाए जाते हैं तो वो बीडेड गार्डन होता है, जिसको बोलते हैं बोया हुआ लगाया हुआ बाग। और एक वो गार्डन होता है जिसकी कोई देखभाल नहीं करता, अपने आप खरपतवार उगी रहती है और उसमें लगातार इधर उधर के पौधे उगे रहते हैं, कभी झाड़ियां होती हैं, कोई भी क्रम नहीं होता, यानी बदसूरत गार्डन होता है। तो कह रहे हैं बड़े शर्म की बात है कि ये जो डेनमार्क है एक अनबीडेड गार्डन के समान है, तिरस्कृत, तिरस्कृत भी कह सकते हो, तिरस्कृत बाग के समान है, छोड़े हुए बाग के समान है। That grows to seed things rank and gross in nature pause it merely. तो थिंक रैंक एंड ग्रोस का मतलब है यहां पर अधकचरी, यानी कि बिना किसी क्रम के, जिसमें बीज जो है बिना किसी क्रम के उगे हुए हैं। तो यहां पर कह रहे हैं कि यहां के लोग जो हैं बिल्कुल उस अनबेडेड गार्डन में जो पेड़ पौधे हैं, झाड़ियों वाले पौधे हैं, उनके समान है। तो इस प्रकार कह रहे हैं। अगले वो स्पीच है that it should come to this but two months dead, nay not so much not two, so excellent a king that was. तो अब वो यहां पर अपने मां की ओर संकेत करते हुए कहते हैं, क्योंकि दो महीने नहीं हुए हैं उसके पिताजी की मृत्यु को और उसकी माँ ने उसके चाचा से शादी कर ली, यानी उसके चाचा से शादी कर ली। तो कह रहा है that it should come to this, ये ऐसा कैसे हो गया। बट टू मंथ्स डेड, अभी दो महीने भी उनके मृत्यु को नहीं हुए हैं। Not so much not two, दो भी नहीं हुए हैं। सो एक्सीलेंट अ किंग, मेरे राजा जो थे, मेरे पिताजी जो थे, वो इतने शानदार राजा थे। That was to this Hyperion to Satyr. तो यहां पर अपने पिता की और अपने चाचा की तुलना कर रहा है दो पौराणिक रेफरेंसेस से। यहाँ पर हाइपेरियन जो कि सूरज के, सूरज के देवता होते हैं, सूरज देवता होते हैं हाइपेरियन, उनसे तुलना कर रहा है अपने पिताजी की। एंड सटायर, सटायर जो है एक जंगल का देवता होता है जिसका सिर तो बकरे का होता है और शरीर मानव का होता है। बोले कहाँ मेरे पिताजी जो इतने एक्सीलेंट किंग थे और एक सूरज के समान थे, और दूसरी तरफ ये कहाँ बकरे के समान, बकरे के चेहरे वाले देवता के समान मेरा पिता है, वो चाचा है।
So loving to my mother, मेरे पिताजी मेरे माँ को इतने प्यार करते थे, that he might not beteem the winds of heaven visit her face too roughly, कि वह हवाओं को, जो उग्र हवाएँ थीं, उनको भी उनके चेहरे पर, अपनी माँ के चेहरे पर वो पढ़ना पसंद नहीं करते थे। वो नहीं चाहते थे कि उग्र हवाएँ भी उसकी माँ के चेहरे को छुए। फिर अगले कहते हैं हेवन एंड अर्थ, हे धरती हे आसमान। मस्ट आई रिमेंबर, मुझे याद है, why she would hang on him, कि कैसे मेरी माँ मेरे पिताजी से चिपक जाती थी। यहाँ पर हिम आया उनके पिताजी के लिए आया है कि कैसे उसकी माँ उसके पिताजी का आलिंगन कर लेती थी। As if increase of appetite had grown by what it fed on, कि कैसे मानो कि उनकी जो प्यार की भूख थी, उसके माँ के प्यार की भूख थी, उसके पिताजी के प्रेम भरे शब्दों से, स्नेह से और ज़्यादा बढ़ गई हो। तो इस प्रकार वो अपने प्यार को प्रदर्शन करने के लिए मेरे पिताजी से चिपक जाते थे। विद इन आ मंथ, एक महीने के अंदर ये कैसे परिवर्तन आ गया, एक महीने भी नहीं बीता कि उन्होंने मेरे चाचा से शादी कर ली। Let me not think on it, मुझे इस पर नहीं सोचना चाहिए, मैं तो इस बात पर सोचने से ही घबराता हूं कि एक महीने के अंदर ही कैसे हो गया। तो उम्मीद कर रहे हैं समझ में आ रहा होगा। फिर ये बहुत इंपॉर्टेंट स्पीच है, frailty thy name is woman. Frailty जो शब्द का अर्थ होता है, इसका अर्थ होता है कमजोरी, यानी कि दुर्बलता। और यहां पर इस शब्द का अर्थ है मोरल फ्रेटली, यानी नैतिक दुर्बलता। दाई नेम इज वुमेन, हे नैतिक दुर्बलता, हे स्त्री, तेरा नाम ही नैतिक दुर्बलता है। आ लिटिल मंथ, एक छोटे से महीने में, और एर या इससे भी पहले, those shoes were old with which she followed my poor father's body. क्या एक महीने के अंदर वो जूते जिनको पहन करके तुमने मेरे पिताजी की सब यात्रा में कब्रिस्तान तक गई थी, क्या वो इतनी जल्दी पुराने हो गए कि तुमने एक महीने के अंदर उसके चाचा से शादी कर ली। लाइक नियोबो, नियोब ऑल टीयर्स, नियोबो की तरह। तो नियोब जो है एक थीबिस की रानी है, जिसका रेफरेंस पौराणिक है, जिसका रेफरेंस यहाँ दे रहे हैं। लाइक नियोब ऑल टीयर्स, तुम उस नियोब की भांति जो थीबिस की रानी थी उसकी भांति आँसू भर भर कर रोई थी। तो आपको नियोब के बारे में बता दें, देखिए नियोब जो है एक मैथोलॉजिकल स्टोरी है जो थीबिस के राजा एम्फीबियन जो है एम्फियन की रानी थी, तो उसके छह तो पुत्र थे और छह पुत्रियाँ थीं, तो उसे अपने पुत्र और पुत्रियों पर काफी गर्व था, उनकी ढींगे हाँका करती थी। तो होता क्या है, ये जो रेफरेंस मिलता है ये होमर की इलियड में मिलता है। तो होता क्या है कि अपोलो और आर्टेमिस दो ये देवता होते हैं, ये इनके समस्त पुत्र और पुत्रियों की हत्या कर देते हैं। तो उनकी हत्या पर जो थिबिस की रानी नियोब होती है बहुत ज़्यादा रोती है, बहुत ज़्यादा रोती है। तो यही कारण है कि वो जर्ट्यूड की तुलना नियोब से करते हैं कि जब उसके पिता की मृत्यु हुई थी उसकी शव यात्रा पर वो वैसे ही रोई थी जैसे थिबिस की रानी नियोब अपने बच्चों की मृत्यु पर रोई थी। बोले तुमने उसको भी फीका कर दिया। फिर कह रहे हैं why she even she O God, तब क्यों हे भगवान, a beast that want discourse of reason would have mourned longer, कि एक पशु, एक पशु वांट्स जिसमें कमी होती है डिस्कोर्स ऑफ रीजन बुद्धि की, एक पशु भी जिसमें बुद्धि की कमी होती है अपने प्रिय जन की मृत्यु पर वो भी इससे ज्यादा दुख मनाता। मैरिड विद माय अंकल, और तुमने कोई दुख नहीं मनाया और मेरे चाचा से शादी कर ली। माय फादर्स ब्रदर, मेरे पिताजी के भाई से। But no more like my father, जो बिल्कुल भी मेरे पिता के समान नहीं है। देन आई टू हरक्यूलिस, जिस प्रकार मैं हरक्यूलिस के समान नहीं हूं। देखो हरक्यूलिस दूसरा रेफरेंस है, हरक्यूलिस शक्ति के देवता माने जाते हैं जिनके कंधों पर पृथ्वी रखी रहती है, संसार रखा रहता है। बोले जिस प्रकार मेरी ताकत हरक्यूलिस के समान कुछ नहीं, हरक्यूलिस बहुत महान है, तो उसी प्रकार उसके चाचा भी उसके पिताजी के समान कुछ भी नहीं है। विद इन अ मंथ, एक महीने के अंदर, ere ye the salt of most unrighteous tears, और जो साल्ट था यानी कि उसके आंसुओं का, और अनराइटियस कहा गया है उन दिखावटी आंसुओं का, वो उन दिखावटी आंसुओं का नमक had left flushing on thy galled eyes, तुम्हारी जो आँखें हैं, चमकती हुई आँखें में, उनके आँखों से निकलने वाले जो आँसू थे उनका नमक अभी भी तुम्हारे गालों से, गुलाबी गालों से सूखा नहीं है। शी मैरिड, उन्होंने शादी कर ली। O most wicked speed to post with such dexterity to incestuous cheat. देखिए, इंसेस्टियस सीट का मतलब होता है अपने परिवार में ही, रिश्तों में ही व्यभिचार करना, और डेक्सटरिटी का मतलब होता है काफ़ी चालाकी दिखाना, और बिग्ड पोस्ट का मतलब है बहुत जल्दी करना। तो बोले तुमने इतनी दुष्टता भरी जल, जल्दी कर दी अपने रिश्तों में अवैध संबंध बनाने के लिए। It is not nor it can not be good, ये ना तो ये है और ना ही अच्छा हो सकता है, ये किसी भी तरह से ये बात अच्छी नहीं है। But break my heart for I must hold my tongue, चाहे हृदय मेरा फट जाए लेकिन अब ये मैं बात किसी को नहीं कहूँगा और अपने दिल में ही इसको बनाकर रखूँगा। ये थोड़ी बहुत ही इंपॉर्टेंट उनकी सोलिलोकी थी, आपको समझ में आई होगी। अब यहाँ पर है, ये भी हैमलेट की स्पीच है जिसमें हैमलेट होरेशियो से कहता है। देखिए, होरेशियो और हैमलेट दोनों विटनबर्ग यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट रहे होते हैं, दोनों मित्र होते हैं। तो हैमलेट होरेशियो से कहता है कि तुम यहाँ पर आए थे तो कोई कारण था, तो बोले मैं तुम्हारे पिता का, जो तुम्हारे चाचा हैं उनका राज्याभिषेक देखने आया था। तो बोले तुम तो मजाक करते हो, राज्याभिषेक देखने नहीं आए बल्कि तुम मेरी माताजी की शादी में आए, यानी कि एक प्रकार का व्यंग करता है। फिर कहता है थ्रिफ्ट थ्रिफ्ट होरेशियो, क्योंकि होरेशियो कहता है बोले हाँ ऐसा ही कुछ समझ लो, मुझे ये एक दूसरा भी जो कारण था इतनी जल्दी आ गया तो मुझे इसमें भी शामिल होना पड़ा। तो हाँ, तब हैमलेट कहता है बोले होरेशियो जानते हो ऐसा क्यों हुआ? थ्रिफ्ट थ्रिफ्ट होरेशियो, हेरेप्टियो होरेशियो जो है ये कंजूसी के कारण हुआ, बचत के कारण हुआ, बचत करना इसका उद्देश्य था। The funeral baked meats did coldly furnish forth the marriage table, ताकि जो दाह संस्कार के उपलक्ष्य में बना हुआ भोजन था वो विवाह के समारोह की टेबल पर परोसा जा सके। बोले इसलिए ये हुआ। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट स्पीच है, ये सीन थर्ड है और इस सीन में पोलोनियस के महल का एक कमरा है जिसमें लेयर्टीज फ्रांस जाने को तैयार है पढ़ाई करने के लिए। तो ऐसे समय में उसकी बहन ओफेलिया उसके पास होती है और वो ओफेलिया और हैमलेट के प्रेम संबंधों के बारे में उसको पता होता है। तब वह अपनी बहन को समझाते हुए कहता है। तो ये उसकी सलाह है उसकी बहन के लिए जो वह फ्रांस जाने से पहले उसको देना चाहता है। कह रहा है the chastiest maid is prodigal enough. Chastiest का मतलब है बहुत ही सावधान और मैड का मतलब गर्ल। बहुत ही सावधान लड़की भी, युवती भी इज प्रोडिगल इनफ, काफी बेवकूफ बन जाती है, काफी मूर्ख बन जाती है। If she unmasked her beauty to the moon, यानी कि कहने का मतलब यदि वह प्यार में पड़ जाए, यानी कि प्यार कुछ ऐसा होता है कि इसमें बहुत सावधान से सावधान युवती भी मूर्खता कर बैठती है। If she unmask her beauty to the moon, virtue itself escapes not calumnious stroke. बोले एक महिला की, एक लड़की की जो शील होता है, यानी कि उसकी जो सुंदरता होती है, तो यहाँ पर तुलना कर रहे हैं उसकी शील की जो है उसकी ब्यूटी से। बोले एक लड़की की ब्यूटी जो है, उसकी शील जो है काफी कोमल होती है, नाजुक होती है, और यदि उसकी सुंदरता पर चंद्रमा के सामने भी पड़ जाए तो उसमें दाग आ जाता है। Virtue itself escapes not calumnious stroke. Calumnious stroke का मतलब होता है काले धब्बे। तो बोले चंद्रमा की रोशनी पर भी उसके चरित्र में काले धब्बे आ जाते हैं, उसकी सुंदरता में दाग लग जाते हैं। बोले इतनी नाजुक होती है। फिर वो तुलना कर रहे हैं उसके कैंकर से। तो कैंकर क्या होता है? एक फूलों का कीड़ा होता है जो फूल के अंदर, कली के अंदर बैठ जाता है और अंदर अंदर उसको कुतरता रहता है। तो यहाँ पर तुलना कर रहे हैं, the canker galls the infant of spring. Infant of spring माने बसंत ऋतु की कलियों को। तो एक कीड़ा जो बसंत ऋतु की कलियों को अंदर अंदर कुतरता रहता है, too oft before buttons to be disclose. Buttons to be disclose माने उसको फूल बनने से पहले ही उसको कुतर डालता है। And in the morn and liquid dew of youth, और सुबह की जो ड्यू होती है, ओस की बूंदें होती हैं, पाला होता है, वो भी उसको नुकसान पहुंचाता है। Contagious blastment and most imminent, और कंटेजियस होता है यानी कि जो फॉग होता है, कोहरा होता है, काफ़ी संक्रामक होता है। ब्लास्टमेंट आर मोस्ट इमिनेंट, और ये बहुत ही उसके आसपास रहते हैं। बट बियरी देन, लेकिन तब तुम सावधान रहो। Be safety lies in fear, क्योंकि सुरक्षा जो है वो भय में ही है। यूथ इटसेल्फ रिबल्स, क्योंकि जो जवानी है अपने आप में विद्रोह करती है। दो नन एल्स नियर, हालाँकि आसपास कोई इतना विद्रोह नहीं करता। अब इसको बहुत दोबारा समझिए। यहाँ पहली लाइन में कह रहे हैं कि जो स्त्री की सावधान से सावधान महिला भी होती है या कि लड़की होती है, वो भी प्यार में गलतियाँ कर बैठती है। उसकी जो सुंदरता होती है, उसका जो सील होता है काफ़ी नाजुक होता है। लड़की की सील इस प्रकार नाजुक होती है कि उसकी सुंदरता में अगर वो चंद्रमा की रोशनी में भी जाए तो भी उसके चेहरे पर दाग लग सकता है। अब यहाँ पर कैंकर की तुलना कर रहे हैं, तो यहाँ पर जो लब है, लब की उठने वाली जो भावनाएँ हैं, जो वासनाएँ हैं, उसको इन्होंने कैंकर कहा है। तो जिस प्रकार एक फूलों का कीड़ा अंदर अंदर कुतरता रहता है तो और उसको कली फूल बनने से पहले ही मुरझा देता है, तो उसी प्रकार प्यार की जो भावनाएँ हैं एक लड़की के लिए अंदर अंदर कुतरती रहती है। Too oft before their button disclose, और उसको फूल बनने से पहले ही विनाश कर डालती है। फिर दूसरी तरफ कह रहा है and the morn liquid dew of youth, और दूसरी तरफ तुलना कर रहा है कि सुबह का जो पाला होता है, कोहरा होता है, तो उसी प्रकार जो जवानी आती है, यानी कि जो युवा अवस्था होती है, जिस प्रकार बाहरी तौर पर पाला असर करता है, उसी प्रकार युवा अवस्था बाहरी तौर पर उसको नुकसान पहुंचाती है एक लड़की को। फिर कह रहा है तो इस प्रकार अब सावधानी में ही जो है इसका उपाय है, और भय जो है तुम्हारी काफी सुरक्षा करेगा, इसलिए तुम इन बातों से डर कर रहो। बोले क्योंकि जवानी अपने आप में विद्रोह करती है, इसके अलावा कोई तुम्हारा विरोध करने वाला नहीं है। अगले लाइन है, तो ये तो बता ही रखे हैं। अब उसी समय उसके लेयर्टिस के पिताजी आ जाते हैं, पोलोनियस आ जाते हैं, और वे फ्रांस पढ़ने की तैयारी कर चुका है। तो वो कहते हैं मेरी तुम्हारा जहाज तैयार है, तुम यहाँ पर अभी हो। तो, तो वो कहते हैं, पोलोनियस कहते हैं कि मैं तुमको अपना आशीर्वाद देता हूँ।
कि बाहर जाकर कैसे रहना है, कैसा व्यवहार करना है। बोले इस पर मेरी सलाह लेते जाओ। तो ये पोलोनियस की पूरी की पूरी स्पीच हमने यहाँ पर ली है और ये पूरी की पूरी स्पीच जो है जो है इंपॉर्टेंट है। कहते हैं कि मेरा आशीर्वाद तुम्हारे साथ है, there my blessings with thee, मेरा आशीर्वाद तुम्हारे साथ है। And these few precepts in thy memory, और मेरी कुछ परसेप्ट्स हैं, कुछ सलाह है जो अपनी स्मृति में तुमको धारण करना चाहिए। सी दाउ करेक्टर, सबसे पहले तुम अपने चरित्र पर ध्यान दो। Give thy thoughts no tongue, बोले अपने विचारों को प्रकट मत होने दो, यानी कि सुनो सबकी, लेकिन अपने विचार मत बताओ किसी को। Nor any unproportioned thought his act. Unproportioned का अर्थ है बिना विचारे। बोले उन विचारों को, जिन उन बातों को जिन पर जिन पर तुमने कभी विचार नहीं किया है, उनको क्रियान्वित मत करो, यानी कि बिना विचारे कोई भी काम मत करो और ना ही तुम किसी पर अपने विचार प्रकट करो। अगले सलाह देते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट स्पीच है। Be thou familiar but by no means vulgar. तुम लोगों से फेमिलियर तो बनो, लोगों से विनम्र बनो, उनसे बातचीत करो, उनसे परिचय बढ़ाओ, but by no means vulgar, लेकिन परिचय इतना गहरा ना हो जाए कि उसमें वल्गरिटी आ जाए, कि उसमें अशिष्टता आ जाए, उसमें भद्दी बातें होने लगे। दोज फ्रेंड दाउ हैस्ट, बोले जो भी मित्र तुम्हारे पास हैं, and their adoption tried. Adoption का मतलब है यहां पर कि उनका वो भली भांति परखे हुए हों। देखिए तुम्हारे पास जो मित्र हों वो विश्वसनीय मित्र होने चाहिए, परखे हुए मित्र होने चाहिए, आजमाए हुए मित्र होने चाहिए। अगर तुम्हारे मित्र आजमाए हुए तुम्हारे पास हैं तो फिर कहते हैं grapple them to thy soul, तो तुम उनको पकड़ बना कर रखो अपनी आत्मा से चिपका कर, यानी कि उनको पकड़ बनाए रखो और अप, हमेशा अपने पास रखो। With hoops of hoops of steel, hoops of steel का मतलब है मजबूत पंजों के साथ, यानी कि उनको छोड़ो मत। But do not dull thy palm with entertainment of new hatched unfledged comrade. तो अनफ्लेज्ड कॉमरेड और न्यू हैच्ड का मतलब है न्यू हैच्ड का मतलब है वो चूजे जो अभी अभी अंडों से बाहर निकले हैं, और अनफ्लेज्ड का मतलब है वो चिड़िया के बच्चे जिनके अभी पंख नहीं आए हैं, उन्होंने अपने पंख जो है अपनाए नहीं है। कॉमरेड का मतलब मित्र होता है। तो यहाँ पर कह रहे हैं, बोले नए मित्र बनाने की जल्दी ना करो, केवल मनोरंजन बस। बोले मनोरंजन बस, नए मित्र बनाने की कोशिश ना करो। बोले और नए मित्र बनाओ मत, ऐसे मित्र मत बनाओ जो बिना अपनाए हुए हैं या अभी अभी बने हैं, तो उन पर विश्वास भी मत करो। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। बीवार, सावधान रहो। Of entrance to the quarrel, किसी भी झगड़े में प्रवेश करने से। बोले अगर किसी झगड़े में प्रवेश करना है तो प्रवेश करने से पहले सावधान रहो, यानी झगड़े में पड़ो ही मत। बट बीइंग इन बियर्ट, अगर तुम झगड़े में पड़ भी गए हो, दैट अपोज्ड में बीवार दी, तो उसको इतना लंबा चौड़ा खींचो, उसका इतना विरोध करो, इतना उस पर काम करो कि जो तुम्हारा विरोधी है वो भी तुमसे घबरा जाए और सावधान रहे कि भविष्य में मैं इससे झगड़ा मोल नहीं लूँगा। Give every man thy ear, हर व्यक्ति की बात सुनो, यानी हर व्यक्ति की बातों पर ध्यान दो। बट फ्यू दाई वॉइस, लेकिन बहुत कम लोगों को अपना निर्णय सुनाओ या अपने विचार प्रकट करो। कह रहे हैं कि बहुत कम लोगों के साथ अपने विचारों को कहो। टेक ईच मैन सेंसर, तो सेंसर तो जानते हो जो फिल्मों में सेंसरशिप होता है, यानी कि समालोचना होती है, समालोचना। बोला हर व्यक्ति की समालोचना सुनो, तुम्हारे पास तुम्हारे लिए कोई व्यक्ति क्या कह रहा है, उसमें क्या सच्चाई क्या नहीं, उस पर समालोचना सुनो। बट रिजर्व दाई जजमेंट, लेकिन अपना जो निर्णय है उसे किसी पर प्रकट मत करो कि तुमने क्या सोचा है, क्या करने वाले हो, इस बात को किसी पर प्रकट मत करो। Costly thy habit as thy purse can buy, बोले अपनी आदतों को उतना विस्तार करो, अपने खर्चों को उतना बढ़ाओ जितना तुम्हारा पर्स तुमको अलाउ करे, यानी कि उतनी उतने पैर पसारिए जितनी चादर होए, यानी कि जितनी तुम्हारी इनकम है उसी के अनुसार अपना खर्चा करना चाहिए। फिर कह रहे हैं but not expressed in fancy rich and gaudy, बोले अगर तुम खर्चा कर रहे हो, कपड़े पहन रहे हो, तो फैंसी में व्यक्त मत करो, यानी कि दिखावट में व्यक्त उनको खर्च मत करो। रिच एंड गडी, गडी का अर्थ है यहाँ पर भड़कीले, तो तुम्हारे कपड़े फैंसी और भड़कीले नहीं होने चाहिए। तुम्हारे कपड़े जो है वो फैंसी ना हो और भड़कीले ना हो। For the apparel often proclaims the man, बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है ये, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। For the apparel oft proclaims the man, क्योंकि जो अपैरल होता है, लोगों की पहनावा होता है, वेशभूषा होती है, अक्सर उसके व्यक्तित्व को दर्शाती है, क्योंकि व्यक्ति अपनी वेशभूषा से भी जाना जाता है। इस लाइन का ये अर्थ है। एंड दे इन फ्रांस, और जो फ्रांस के लोग होते हैं, क्योंकि लेयर्टीज फ्रांस जा रहा था पढ़ने और फ्रांस फैशन के मामले में बहुत आगे है, आप भी जानते हैं। एंड दे इन फ्रांस, और फ्रांस के जो लोग होते हैं, the best rank and station, जो अपनी पद और स्थिति में ऊंचे वाले व्यक्ति होते हैं या बड़े घराने के जो लोग होते हैं, are most selective and generous choice in that. तो बोले अपनी वेशभूषा के मामले में, अपने रहन सहन के मामले में, अपनी बातों के मामले में काफी सेलेक्टिव होते हैं, सावधान होते हैं, तुनक मिजाज होते हैं। ये बात यहाँ पर कहना चाह रहे हैं। और ये भी इंपॉर्टेंट स्पीच है, neither a borrower nor a lender भी। बोले ना तो किसी से उधार लो और ना ही किसी को उधार दो, क्योंकि उधार लेने और उधार देने से, for loan often loses both itself and friends, क्योंकि जो लोन होता है उसमें लोन तो जाता ही जाता है और साथ में मित्रता भी चली जाती है। And borrowing dulls the edge of husbandry. Husbandry का मतलब होता है बचत, तो जो बचत करने की भावना होती है उधार लेना उसको भी समाप्त कर देता है, यानी कि उधार लेने से नुकसान बहुत ज्यादा होते हैं। बोले मित्र भी जाते हैं और बचत करने की भावना भी जाती है और उधारी भी चली जाती है। फिर लास्ट में समझाते हुए कहते हैं दिस एबाबाल, और इन सबसे बढ़कर जितनी भी बातें बताई इन सबसे बढ़कर to thine own self be true, अपने खुद के प्रति सच्चे बनो, यानी कि तुम अपने खुद के प्रति तो कम से कम सच्चे रहो। And it must follow as the night the day, इस बात को दिन रात पालन करो। दाउ कैन नॉट, कांस्ट का मतलब यहां पर कैन है, thou canst not then be false to anyone, तब तुम किसी के प्रति झूठे सिद्ध नहीं होगे। यदि तुम अपने प्रति सच्चे रहते हो तो दूसरों के प्रति भी तुम झूठ, झूठे कभी सिद्ध नहीं हो पाओगे। Farewell my blessing seasons this in thee, तो ये मेरे लिए तुम्हारी आशीर्वाद था। बहुत ही फेमस स्पीचेस हैं, इसमें कई कई लाइनें पूछी जाती हैं।
इसके बाद लेयर्टीज तो फ्रांस चला जाता है और पोलोनियस अपनी लड़की को समझाता है, ओफेलिया को समझाता है, क्योंकि उसको भी हैमलेट के प्रेम के बारे में, हैमलेट और ओफेलिया के प्रेम के बारे में पता लग जाता है। तो वह उस ओफेलिया को समझाते कहता है, as I springest to catch woodcock. Springest का मतलब है यहाँ पर जाल या कह सकते हो फंदा, टू कैच वुडकॉक्स। तो यहाँ पर ओफेलिया बताती है कि उसने मेरे प्रेम में ये कसम खाई, इतने वादे किए, ऐसा किया वैसा किया कि हैमलेट ये वादा कह रहा है, ये कहने को कह रहा है, ऐसा करेगा वैसा करेगा। तो वो कहते हैं कि प्यार में जो कस्में और वादे होते हैं, ये कसम शपथ साधारण चिड़िया को, यानी कि वुडकॉक एक बहुत सीधी सादी चिड़िया मानी जाती है, तो उसको फंसाने के लिए एक फंदे के समान है। अर्थात तुम भोली भाली लड़की होने के कारण हैमलेट के प्रस्तावित प्रेम के जाल में फंस जाओगी। I do know, मैं जानता हूं। When the blood burns how prodigal the soul lends the tongue of woe, कि जब जवानी का खून उबाल मारता है, देखिए जब जवानी के खून में गर्मी होती है तो जो आत्मा होती है वो प्रोडिगल होती है। प्रोडिगल का यहां पर अर्थ है काफी मूर्ख बन जाती है, यानी कि लापरवाह हो जाती है। लेंड्स टंग द टंग वो, और जो वादे कस्में होते हैं उनके जाल में वो फंस जाती है। These blazes daughter giving more light than heat और एक्सटिंक्ट इन बोथ, कि जो ये प्यार की भावनाएं हैं जिसे तुम प्यार समझ रही हो, फिर से सुनिए कि हे पुत्री, कि प्यार की ये जो भावनाएं हैं, ब्लेजेस हैं, ये केवल चमक मात्र हैं, इनमें गंभीरता नहीं है। Giving more light than heat, ये रोशनी तो देती हैं, इनकी वासना की चमक जो है इनमें रोशनी तो आती है, लेकिन हीट नहीं होती, यानी कि इनके मामलों में गंभीरता नहीं होती, इनमें गहरापन नहीं होता। एक्सटिंक्ट इन बोथ, इसमें दोनों चीजें आ जाती हैं। दोनों चीजों का मतलब इसमें ये बहुत क्षणिक मात्र होती हैं, थोड़े समय तो उठ जाती हैं, उठती हैं, और थोड़ी देर बाद इनकी चमक भी जाती रहती है और इनकी गर्मी भी जाती रहती है, इनकी बिल्कुल समाप्त हो जाती है। Even in their promises, even in their promises, उनके वादों में भी, as it is making you must not take for fire, बोले उनके बातों में भी अगर तुमको आग दिखाई दे तो उसको भावनाओं की आग समझना। बोले जैसा मैं कह रहा हूं कि उनको वादे, जो वो वादे कर रहा है उसको प्यार मत समझना, प्यार की अनंत ज्योति मत समझना, बल्कि क्षण मात्र, क्षणिक वासना मात्र समझना, ये उनको समझा रहा है। तो यहाँ पर ये सीन समाप्त हो जाता है। ये जो स्पीच नाइन है ये बहुत ही फेमस स्पीच है। इसको घोस्ट हैमलेट से कहता है। यहाँ किंग हैमलेट का घोस्ट हैमलेट को दिखाई देता है, क्योंकि होरेशियो, मार्सिलस और बर्नार्डो उसको बताते हैं कि उनका भूत प्रकट हुआ था, तो वो मिलने आता है। तो यहाँ पर किंग क्लॉडियस का जो घोस्ट है, सॉरी किंग हैमलेट का जो घोस्ट है, किंग क्लॉडियस और क्वीन जर्ट्यूड के बारे में बता रहा है और उनके गुणों को परिभाषित करते हुए कहता है कि वो कितने नीच हैं। बहुत ही इसकी लाइन तो मुझे बहुत सुंदर लगी क्योंकि बहुत ही सुंदर स्पीच है, ध्यान से सुनना, बहुत सुंदर स्पीच है। But virtue as it never will be moved. Virtue का मतलब होता है यहाँ पर, वर्च्यू का यहाँ पर अर्थ है एक गुणी महिला, एक महिला जिसमें चारित्रिक गुण होते हैं, और दूसरी तरफ कह रहा है लस्ट, और एक वो व्यक्ति जिसमें कामुकता होती है। दो व्यक्तियों की तुलना कर रहा है, तो दोनों को बहुत ध्यान से सुनना। But virtue as it never be moved, though lewdness court it in the shape of heaven. बोले एक जो गुणी महिला होती है, यदि कोई उससे व्यभिचार करने की बात करता है, चाहे वो शेप इन हेवन, स्वर्ग के देवदूतों के रूप धारण करके ही क्यों ना आए, तो उसकी ल्यूडनेस में, उसके व्यभिचार में, उसकी अस्वस्थता में, जोर जबरदस्ती में वो कभी भी नहीं फंस सकती। और दूसरी तरफ कह रहा है सो लस्ट, दूसरी तरफ जो कामुक व्यक्ति होता है, though in though to a radiant angel linked, चाहे वो कितनी भी उच्च चरित्र वाली महिलाएं, जो गुणी महिलाएं होती हैं, जो रेडिएंट एंजल यानी कि देवदूती महिलाएं होती हैं, उनसे प्रेम संबंध उसके रहे हों, फिर भी will state itself celestial bed, चाहे उनके साथ वो दिव्य बिस्तरों पर सोया हो, एंड प्रे ऑन गार्बेज, फिर भी वो गंदी स्त्री के साथ गार्बेज में सेक्स कर लेगा या गार्बेज में उनके साथ सोने को तैयार हो जाएगा। तो बोले इसी प्रकार जर्ट्यूड और जो है पोलियन आपके क्लॉडियस हैं और यहाँ पर कह रहे हैं कि जो जर्ट्यूड है वो मेरे साथ सोई थी, तो उन अपने को तुलना कर रहा है सेलिसियल बेड से और उसकी तुलना कर रहा है प्रे ऑफ गार्बेज से। अब यहाँ पर बताता है कि कि उसको कैसे जहर दिया गया था। तो किसी ने पूछा था which poison was poured into the ear of Hamlet's Hamlet's father, कि हैमलेट के पिता के कानों में कौन सा जहर डाला गया था, पूछा था किसी ने। तो ये हैबनॉन था। हैबनॉन एक पौधा है, जहरीला पौधा है। तो इसी के नीचे ये डायलॉग आया है, with juice of cursed hemnoon in a vial, कि एक शीशी में, बायल में वो हैबनॉन जो है जहरीले पौधे का जूस लेकर आया था। And in the first of my ears did pour, और मेरे कानों में उसको उड़ेल दिया। अब ये सेकंड सोलिलोकी है और इसकी क्या स्थिति है कि जब किंग हैमलेट के किंग हैमलेट के प्रेत ने हैमलेट को सारी बात बता दी, तो जब वो भूत चला जाता है तो उसके बाद ये सोलिलोकी है जो हैमलेट के द्वारा बोली जाती है। कहता ओ मोस्ट पर्निशियस वुमेन, हे पापी औरत, सबसे पापी औरत, ओ विलेन विलेन स्माइलिंग डेमनेट, अरे दुष्ट, अरे दुष्ट, अरे दुष्ट, तुम अभी भी मुस्कुरा सकते हो। यानी कि अभी यहाँ पर, यहाँ पर बात कर रहा है क्लॉडियस की, O villain villain smiling damnate, ओ निकृष्ट दुष्ट, तुम अपने पापों को छिपा करके मुस्कुरा रहे हो। My table meet it I set it down, बोले मेरी मेज कहाँ है, मेरी नोटबुक कहाँ है, मैं यहाँ पर इस बात को लिख डालूँगा कि that one may smile and smile be a villain, कि एक व्यक्ति जो दुष्ट होता है तो दुष्ट होने के बावजूद भी अपने चेहरे पर मुस्कुराहट ला सकता है। And at least sure it may be in Denmark, कम से कम ये बात डेनमार्क में तो सिद्ध हो ही जाती है। So uncle there are you, और मेरे चाचा तुम ऐसे ही व्यक्ति हो। ये स्पीच है उसकी, ये बहुत ही सुंदर स्पीच है पोलोनियस की, इसको बहुत ध्यान से सुनना। पोलोनियस अपने पुत्र की खैर खबर और जासूसी लेने के लिए अपने सर्वेंट रेनाल्डो को फ्रांस भेजना चाहता है और उसको समझाता है कि तुम गुपचुप तरीके से पता लगाओगे कि उसका पुत्र जो लियर्टीज है सही रास्ते पर चल रहा है, पढ़ाई कर रहा है या नहीं कर रहा है, बहुत सारी बातें हैं। तो वो उससे कहते हैं कि तुम उससे कुछ झूठे आरोप लगाना और उससे पता लगाना सच्चाई का, कि उसे कहना कि एक दो दिन पहले मैंने तुमको उस स्थान पर उस समय पर उन व्यक्तियों के साथ जुआ खेलते हुए देखा था, उन व्यक्तियों के साथ मैंने तुमको शराब पीते हुए देखा था, तुमको मैंने इस समय उस आ, घर में जो कि बदनाम घर है उसमें जाते हुए देखा था। तो बोले ऐसी झूठे आरोप से सच्चाई निकल कर आ जाती है। तो ये बात उसको समझा कर भेजता है, बोले तुम ऐसे ऐसे करना। फिर वो यहां कहता है, ये स्पीच है, your weight of falsehood takes this carp of truth. देखिए कार्प जो है एक मछली का नाम है और वेट का मतलब होता है चारा। Thus we wisdom and of reach, हम बुद्धिमानी और दूरदृष्टि वाले लोग इसी प्रकार से झूठे चारे के द्वारा सच्चाई की मछली को पकड़ते हैं। तो जिस प्रकार एक मछली को पकड़ने के लिए चारा डाला जाता है, उसी प्रकार हम जो बुद्धिमान और दूरदृष्टि वाले लोग होते हैं वो सच्चाई को निकाल करके बाहर ले आते हैं। With windlasses and asses of bias. देखिए ब्यास एक खेल का नाम है जिसमें विंडलेसेस और एसेस एक प्रकार की युक्तियां हैं। ब्यास का मतलब होता है जहां झूठे पक्षारोप होते हैं या पक्षपात होता है, तो उसको दूर करने के लिए इस खेल में झूठे मिथ्या आरोप द्वारा सच्चाई का पता लगाया जाता है। By indirections find directions out. इस प्रकार हम घुमा फिरा करके परोक्ष, प्रत्यक्ष, अप्रत्यक्ष तौर पे हम सीधे साधे बात निकाल लेते हैं। तो ये एक कूटनीति वाली बातें यहाँ पर पोलोनियस कर रहा है। ये बहुत इंपॉर्टेंट स्पीच है पोलोनियस की। Brevity is the soul of wit. Polonius महल में जाता है और राजा रानी को बताता है कि हैमलेट के पागलपन का कारण क्या है। बोले मैं घुमा फिरा कर बात नहीं कहूंगा, ये नहीं कहूंगा कि राज के कार्यक्रम इतने अच्छे चल रहे हैं, बहुत बड़ा अच्छा राज्य है, राज, रानी और राजा महान है। बोले इन सब बातों में मैं नहीं पढ़ना चाहता, मैं सीधे सीधे बात कहना चाहता हूं, क्योंकि brevity is the soul of wit, क्योंकि सच्ची बुद्धिमत्ता संक्षिप्तता में निहित होती है। I will be brief, your son is mad. मैं संक्षेप में कहना चाहता हूं कि तुम्हारा पुत्र जो है पागल हो गया है।
फिर वो कारण बताते हैं कि तुम्हारा पुत्र पागल क्यों हो गया है। तो पोलिनियस हैमलेट के पागलपन का कारण बताते हैं कि वह ओफेलिया के प्यार में, कि उसकी पुत्री जो है ओफेलिया, उसके प्यार में हैमलेट जो है वो पागल हो गया है। फिर वह, अ, हैमलेट के द्वारा दिया गया पत्र जो कि उसने ओफेलिया को दिया था उसको पढ़ता है। क्या पर कहता है, doubt thou the stars are fire, इस बात में संदेह करना कि तारों में आग होती है। Doubt that the sun doth move, इस बात में संदेह करना कि सूरज जो है वो अपनी जगह से हिल सकता है। Doubt truth be to be a liar, इस बात में भी संदेह कर लेना कि जो सच है वो भी झूठ हो सकता है। But never doubt I love, लेकिन इस बात पर कभी संदेह मत करना कि मेरा प्यार झूठा है। फिर अगले कह रहे हैं, फिर इसके बाद पोलोनियस जो है राजा रानी के कहने पर हैमलेट से मिलने जाता है। तो हैमलेट जानते हो काफ़ी तर्कशील बातें करता है और पागलपन का ढोंग करता है। तो पागलपन का ढोंग करता है तो उसकी बातों को पोलोनियस सुनता है। तो दो एसाइड हैं यहाँ पर, एक ये एसाइड है, ये पोलोनियस की एसाइड है, एक ये एसाइड है और ये ये एसाइड है। तो पोलोनियस कहता है though this be madness yet there is method. बोले हो सकता है कि ये पागलपन है, लेकिन उसके पागलपन में भी एक तर्कसंगत बात है। How pregnant sometimes he replies. Pregnant का मतलब है यहाँ पर गहरे अर्थ वाली बात। बोले कभी-कभी उसके जवाब जो है काफी गहरे अर्थ लिए होते हैं। ये तो हम अपने लोग जानते हैं कि वो पागल नहीं था, काफी बुद्धिमान व्यक्ति था, तो उसकी बातें भी बुद्धिमान थी। तो यहाँ पर सोच कह रहा है कि बोले हालाँकि ये पागलपन है, लेकिन उसके पागलपन में भी गहरे अर्थ वाली बात कभी-कभी आ जाती है। A happiness that often madness hits on which reason and saintly could not prosperously be delivered on. तो यहाँ बोले ये बड़ी खुशी की बात है कि कभी-कभी पागलपन में भी हिट्स ऑन ऐसी बातें निकलकर सामने आ जाती हैं, ऐसी गंभीर बातें, तर्कशील बातें निकलकर सामने आ जाती हैं, विच रीजन एंड सेंटली, जिसमें हम तर्क वाले लोग, रीजन माने तर्क होता है तो यहाँ पर तर्क वाले लोग हैं, और सेंटली का मतलब है यहाँ पर बुद्धि वाले व्यक्ति या तर्कशील व्यक्ति कुड नॉट पर्पसली, यानी कि सीधे तौर पर बात नहीं कह पाते। तो यह कह रहे हैं कभी-कभी पागलपन में भी वो गंभीर बातें निकल कर आ जाती हैं जिसको कभी-कभी बुद्धिमान और तर्कशील व्यक्ति भी जो साफ तौर से सीधी-सीधी बात करते हैं वो भी इतनी अच्छी बातें नहीं कर पाते हैं। ये स्पीच जो है, for there is nothing either good or bad but thinking makes it so, to me it is a prison. देखिए दो व्यक्ति रोजनक्रैट और गिल्डनस्टर्न, जिनको हाफ मैन कहा जाता है, दोनों हैमलेट की सिचुएशन का, उसके पागलपन का पता लगाने के लिए राजा और रानी के द्वारा भेजा जाता है। तो हैमलेट उनको उनकी बातों में उलझा लेता है और कहता है, बोले तुम इस दुनिया में भाग्य बस आए तो जरूर हो, तुम इसे भाग्यशाली समझ रहे हो, लेकिन ये दुनिया और ये डेनमार्क जो है एक जेल खाने के समान है। तो रोजनक्रैट्स कहता है, बोले मुझको तो नहीं लगता ये जेल खाना। तब हैमलेट कहता है, for there is nothing either good or bad but thinking makes it so. बोले इस संसार में स्वयं अच्छा या बुरा कुछ भी नहीं होता, बट थिंकिंग मेक्स इट सो। बोले ये हमारी सोच ही है, बोले इस संसार को कभी बुरा बताती है और कभी अच्छा बताती है। To me it is a prison, मेरे लिए तो डेनमार्क और ये दुनिया एक जेल खाने के समान है, हो सकता है तुम्हारे आगे ना हो। फिर गिल्डनस्टर्न कहता है, the ambition itself merely shadow of dream. बोले महत्वाकांक्षा स्वयं एक सपने की छाया के मात्र समान होता है। और हैमलेट कहता है, a dream itself but a shadow, सपना स्वयं में एक छाया मात्र होता है। तो ये इनकी आपस की बातें हैं। ये इसी के आगे गिल्डनस्टर्न और रोजनक्रैट के सामने ही बात करता है। तब वो कहता है, इसकी सिचुएशन समझ लीजिए क्या है इसमें, इन्हीं लोगों के बीच, यानी रोजनक्रैट्स, गिल्डनस्टर्न और आपके हैमलेट, इन तीनों के बीच ये वार्तालाप चल रहा है। और बातों में हैमलेट कहता है कि तुम्हें किंग और क्वीन ने यहाँ भेजा है, ये सच्चाई है। बोले तुम्हारा चेहरा बता रहा है कि तुम पे सच्चाई छिप नहीं रही है। तो दोनों स्वीकार कर लेते हैं, हाँ उनको यहाँ पर भेजा गया और जो है तुम्हारी जानकारी लेने के भेजा गया है कि तुम ऐसा व्यवहार क्यों कर रहे हो। तब वो कहता है what a piece of man, Hamlet कहता है what a piece of man, how noble is reason.
कि जो व्यक्ति है वो किस प्रकार का है, व्यक्ति जो है वो किस प्रकार का है। हाउ नोबल इन रीजन, अपने तर्कों में कितना नोबल है। फिर कहते हैं what a piece of work man is, कि आदमी कितना कला का एक नमूना है। हाउ नोबल इन रीजन, अपने तर्क में। हाउ इन्फिनाइट इन फैकल्टी, अपनी बुद्धि में कितना अनंत है। अपने तर्क में, अपनी बुद्धि में मानव का जो मन है वो काफी तर्कशील है, बुद्धियुक्त है, उसको अनंत शक्तियाँ प्रदान की गई हैं। In form and moving how express and admirable, अपनी क्रियाशीलता में, अपने व्यवहार में वो कितना प्रशंसनीय है। हाउ एडमायरेबल, कितना प्रशंसनीय है। In action how like an angel, और अपने व्यवहार में तो वो एंजल के समान है, यानी कि देवताओं के, अ, स्वरूप में है। In apprehension how like a god, और अपनी बुद्धि की समझ में वो तो देवताओं के समान है। The beauty of the world the paragon of animal, बोले समस्त जितने भी जीव हैं उन सब में वो अद्वितीय है। द पैरागन ऑफ एनिमल, समस्त जीवों में वो उच्च श्रेष्ठी, उच्च उच्चता का प्रतीक है, यानी कि पैरागॉन है, श्रेष्ठता का प्रतीक है। एंड येट फिर भी to me what this quintessence of dust, quintessence का मतलब सार होता है, फिर भी मुझको ये दुनिया के सारे लोग एक धूल के कण के समान, धूल के समान दिखाई देते हैं। Man delights me not nor woman neither, मुझे महिला और पुरुष किसी भी तरह से आकर्षित नहीं करते। तो ये रोजनक्रेट्स और गिल्डनस्टर्न से हैमलेट बातें करता है, क्योंकि पता लगाने आए थे। ये हैमलेट की थर्ड सोलिलोकी है जो कि एक्ट सेकंड सीन सेकंड में बोली जाती है, तो इसको बहुत ध्यान से सुनना है। सिचुएशन बता दे रहा हूं क्या पर क्या है। देखिए, हैमलेट को खुश करने के लिए कलाकार बुलाए जाते हैं ताकि वो हैमलेट जो है मनोरंजन कर सके। तो वो कलाकार जो है एक नाटक का प्रदर्शन करते हैं जिसमें वो डीडो और एनीस, देखिए एनीस ट्रोजन बार का एक हीरो था। तो डीडो और एनिस में वो कहानी सुनाते हैं, उनके उसका प्रदर्शन करते हैं, जिसमें हैक्यूबा रानी का भी वर्णन आता है। तो वो कलाकार अपने उस अभिनय में इतना डूब जाते हैं कि हैमलेट को वो सजीव जैसा लगता है। तब जब सब लोग चले जाते हैं तो ये हैमलेट की एक सॉरिलॉकी है, तो उसमें वो कहता है, ओ what a rug and peasant slave, कि मैं कितना एक रग व्यक्ति हूं, मैं कितना बदमाश और अभागा दास हो गया हूं। It is not monstrous that this player here but in fiction in a dream of dream of passion could force his soul so to his own conceit. ये कितनी विचित्र बात है, क्या ये विचित्र बात नहीं है? इसको मैं दोबारा पढ़ रहा हूं क्योंकि हवाई जहाज का शोर आ रहा था। Oh what a rug and peasant slave I am I, मैं कितना अभागा दास हो गया हूं, मैं कितना बदमाश हूं। Is it not monstrous, monstrous का मतलब विचित्र, क्या ये विचित्र बात नहीं है? दैट दिस प्लेयर हेयर, जो कलाकार यहाँ पर प्रदर्शन कर रहे थे, बट इन फिक्शन, अपनी कल्पना में ही, in a dream of passion, अपने पैशन के यानी कि अपने चरित्र के व्यवहार में, कुड फोर्स हिज सोल, उन्होंने अपनी आत्मा को प्रकट कर दिया, for to this own conceit, अपने इस कल्पना भरे अभिनय के लिए। That form of working all his विशेष बॉन्ड, कि जो उनके काम करने का तरीका था, जो अभिनय था, वो उसके चेहरे पर आकर के विशेष बॉन्ड, उसके चेहरे को आकर के पीला कर दिया। टीयर्स इन हिज आईज, उसकी आंखों में आंसू आ गए। Directions his aspect, distraction in his aspect, यानी कि चिंता के भाव उसके हाव भाव में प्रकट होने लगे। A broken voice and his whole function suited with form to his conceit, और उसके समस्त व्यक्तित्व, उसकी कांपती हुई आवाज उसके समस्त व्यक्तित्व और उसके काल्पनिक चरित्र के अनुकूल परिवर्तित हो गई, जिसका वो अभिनय कर रहा था। फॉर्म ऑफ हिज कंसीट, जिसका वो अभिनय कर रहा था।
फिर कह रहे हैं and all for nothing for Hecuba, और ये सब किसी कारण नहीं था, केवल हक्यूबा के लिए। हैक्यूबा उसमें प्ले में जो चरित्र था, बोले जिसका उससे कोई संबंध नहीं, ना ही हैक्यूबा से उसका कोई संबंध है। व्हाट हैक्यूबा टू हिम, और उसके लिए हैक्यूबा क्या है, और ही टू हैक्यूबा, और वो हैक्यूबा के लिए क्या है। That he should weep for her, वह उसके लिए क्यों रो रहा था। What would he do had he the motive the cue for passion that I have, तब क्या होता यदि उसके शोक करने का कोई शक्तिशाली कारण नहीं है। बोले अगर उसके पास कोई शक्तिशाली कारण होता जितना कि मेरा कारण है, तो वो पता नहीं वो कलाकार क्या कुछ नहीं कर बैठता। फिर वो कह रहे हैं I am a coward, am I a coward, मैं एक कायर हूँ। हु कॉल्स मी विलेन, कोई भी मुझको खलनायक कह सकता है। ब्रेक माई पेट अक्रॉस, मेरे सिर को तोड़ सकता है। Pluck off my beard and blows it on my in my face, मेरी दाढ़ी को नोच सकता है और उस दाढ़ी को नोच कर मेरे चेहरे पे फेंक सकता है। ट्विक्स, ये ट्विक्स है, twigs me thy by the nose, और मेरी नाक को ऐंठ सकता है। Give me the lie the throat, और मुझको झूठा कह सकता है, मुझको अविश्वासी कह सकता है। बोले I am pigeon livered and lack of gall, बोले मैं कायर व्यक्ति हूँ, पीजन लिवर्ड कबूतर के समान हृदय वाला हूँ, डरपोक हूँ, लैक गॉल मुझमें शक्ति की कमी है, जोश की कमी है। टू मेक ऑपरेशन बेटर, मुझे मुझमें वो साहस की कमी है जो मैं अन्याय के प्रति संघर्ष कर सकूं, यानी कि मुझमें अन्याय के प्रति संघर्ष करने का साहस नहीं है। फिर दूसरी तरफ ये बातें भी सोचता है, the spirit that I have seen, यहाँ पर बात कर रहा है कि जो भूत की आत्मा मैंने देखी, that I have seen may be a devil, तो वो एक बुरी आत्मा भी तो हो सकती है। And devil has power assume pleasing shape, और डेविल डेविल में एक शक्ति होती है, वो किसी भी प्रकार की मनमाफिक जो है आकृति को धारण कर सकते हैं। एंड परहैप्स, और शायद ये भी हो सकता है, out of my weakness and melancholy, और मेरी कमजोरी और उदासीनता के कारण, मेरी कमजोरी और निराशा की प्रवृत्ति के कारण, as it he potent out of my, ताकि मैं निराशा और मेरी कमजोरी के कारण मुझको गुमराह कर सकता है। As he very potent with such spirit, क्योंकि ऐसी आत्माओं में गुमराह करने की शक्ति होती है। Abuses me to damn it, और मुझको बुरा काम करने के लिए यानी कि अपराध करने की तरफ बढ़ावा दे सकती है। तो ये भी इसकी स्पीच का है। तो आज के लिए इतना ही। इसके बाद हम जो है तीनों एक्ट, शेष के तीनों एक्ट लेके होंगे। Thank you, all the best.